हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। जैसा कि आप सभी को पता है, हम Class9 का Chapter10 कर रहे थे जिसका नाम circle है, उसी को हम आगे बढ़ाने वाले हैं और इस वीडियो में Exercise10.2 को कवर करने वाले हैं। सीखेंगे कि किस प्रकार से Exercise10.2 के क्वेश्चंस को सॉल्व किया जाए ताकि हमारा टाइम बच सके और हमें अच्छे नंबर आ सके। हमें स्मार्ट वर्क करना, हार्ड वर्क नहीं करना। कि हार्ड वर्क क्या करता है, जो गधे होते हैं वो भी हार्ड वर्क करते हैं, लेकिन क्या उनको इज्जत दी जाती है? नहीं दी जाती। हमें स्मार्ट वर्क करना है और आगे बढ़ना है, हार्ड वर्क नहीं। हार्ड वर्क बहुत पुरानी चीज़ें हो गई। जैसे लोग बोलते हैं ना कि मेहनत करो मेहनत करो, मेहनत वैसे मत करो गधों की तरह, मेहनत ऐसे करो कि वो रंग लाए, ठीक है। तो स्मार्ट वर्क से हम एक्सरसाइज को कंप्लीट करेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी, वीडियो को एंड तक देखेंगे और साथ ही साथ इंजॉय करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक माइंड ब्लोइंग टॉपिक के साथ, माइंड ब्लोइंग वीडियो, और सीखते हैं कुछ नया और इंटरेस्टिंग। देखिए आपके साथ, आपके सामने Exercise10.2 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, जिसमें क्या बोला गया है और कैसे करना है एक एक करके बताऊंगा। क्वेश्चन नंबर वन है जिसमें बोला गया कि recall that two circle are congruent. आपको याद करना है कि दो circle जो है कॉन्ग्रुएंट है, ठीक है। If they have the same radii, ठीक है। Prove that equal chords of congruent circle subtended equal angle at their their centre. बोला गया है कि अगर जो circle है, एक circle है, उसके इक्वल कोड्स हैं तो इक्वल angles होंगे, वो प्रूफ करना है। तो आपको जो थ्योरम है 10.1 उसमें ये क्वेश्चन करा चुके हैं, तो आपको देखना चाहिए उसे। अगर नहीं देखा तो चलिए इसमें सीख लेते हैं। कुछ नहीं है, कुछ नई चीज़ नहीं है, जो हमने किया है वही है, बस आप लोगों ने नहीं देखा होगा तो ये आप लोगों के लिए है छोटा सा गिफ्ट हमारी तरफ से। देखिए एक circle है हमारे पास, इसने बोला है कि कोड है, दो दो कोड है और दोनों कोड इक्वल हैं, दोनों कोड हमारे इक्वल हैं, ठीक है, दोनों कोड इक्वल हैं। इसे मिला देते हैं हम सेंटर से। मैं बोला ये इक्वल है इसके, तो हमें प्रूव करके दिखाओ कि एंगल एक बराबर होगा एंगल दो के, ठीक है। तो मान लेते हैं ये ओ है, ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है। हमें क्या दिया है, गिवन है, हमें गिवन दिया गया है हमें ए बी बराबर सी डी, ए बी बराबर सी डी के बराबर दे रखा है, गिवन है। प्रूफ क्या करना है, टू प्रूव प्रूफ क्या करना है, सॉरी प्रूफ, प्रूफ तो हम करेंगे ना, ये प्रूफ होगा। प्रूफ, प्रूफ क्या करना है, एंगल एक बराबर होना चाहिए एंगल टू के। अब हम करेंगे प्रूफ, सबूत देंगे कि क्यों होगा, किस कारण होगा, ठीक है, किस कारण होगा। देखिए दो ट्रायंगल दिख रहा है, in triangle AOB and triangle COD, दो ट्रायंगल है AOB और COD। AOB में देखेंगे तो ये radius है हमारी, COD में ये radius है, AOB में ये भी radius है, COD में ये भी radius है। तो AO बराबर CO हो जाएगा, AO बराबर CO। बात करेंगे BO की, BO या OB बराबर OD हो जाएगा, क्यों, radius, ठीक है। और हमें AB बराबर CD तो पहले से दिया गया है, ये गिवन है हमें, तो हम बोल सकते हैं कि जो ट्रायंगल AOB है वो कॉन्ग्रेंट होगा ट्रायंगल COD के। तो लिखेंगे किसके, बाय साइड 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 से। तो बोल सकते हैं कि एंगल एक बराबर होगा एंगल दो के by CPCT, congruent part, corresponding parts of congruent triangle. मतलब अगर कोई कॉन्ग्रेंट ट्रायंगल है तो उसके करस्पॉन्डिंग पार्ट्स, करस्पॉन्डिंग एंगल सारे इक्वल होते हैं। उस थ्योरम से, उस स्टेटमेंट से हम बोल सकते हैं कि एंगल एक बराबर एंगल दो के होगा। बस इस क्वेश्चन में इतना ही करना था और कुछ ज़्यादा तीर नहीं मारना था। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगले क्वेश्चन में क्या करना है और कैसे करना है देखते हैं। अगला क्वेश्चन है prove that if chord of congruent circle subtended are equal angles at their centers then the chord are equals. उसी क्वेश्चन को घुमा दिया इसने, उल्टा कर दिया। देखिए उसी क्वेश्चन को, सेम क्वेश्चन को उसने बोला है, दो कोड्स हैं, सेम डायग्राम है। अब बोला है आपको क्वेश्चन में ये ए बी सी और डी और ये ओ। आपको बोला है क्वेश्चन में कि एंगल एक बराबर एंगल दो है, तो आपको प्रूव करना ए, ए बी बराबर सी डी होना चाहिए। तो फिर से वही चीज़ लिखेंगे, गिवन, गिवन है हमें एंगल एक बराबर एंगल दो, ठीक है। टू प्रूव, प्रूव करना है हमें क्या, ए बी बराबर होगा सी डी के, ये प्रूव करना है, ठीक है। और प्रूफ देख लेते हैं, प्रूफ होगा इसका, क्या होगा प्रूफ कि in triangle AOB and triangle COD, ठीक है, AOB और COD, ठीक है, AOB और COD में देखते हैं तो AO बराबर होगा CO के, दोनों radius हैं, सॉरी AO बराबर होगा DO के, दोनों radius हैं, और BO जो होगा वो बराबर होगा CO के, radius है, radius सेम वही चीज करेंगे हम। और हमें दे रखा है एंगल एक बराबर एंगल दो गिवन है, तो in triangle AOB congruent होगा ट्रायंगल COD के बाय SAS द्वारा, साइड एंगल साइड, दो साइड है हमारे पास और एक एंगल है, इसलिए साइड एंगल साइड यूज करेंगे। और हम बोल सकते हैं इससे कि जो AB है वो CD के बराबर होगा बाय CPCT, ठीक है, CPCT से हम बोल सकते हैं कि ये बराबर होगा। क्यों होगा? क्योंकि कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल है तो करस्पॉन्डिंग साइड उससे करस्पॉन्डिंग पार्ट जो होते हैं उसके बराबर होते हैं। तो वही सिंपल क्वेश्चन था, दो जो क्वेश्चन है जो हमारी थ्योरम 10.1 है उसी पे बेस है, उसी को घुमा फिरा के कुछ भी पूछ लिया है। तो आपको ध्यान रखना है कि क्या पूछा गया और कैसे प्रूफ करना है। अगर एक चीज़ आप अच्छे से समझ जाएंगे तो आप उससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनेंगे आप सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, आप समझ चुके होंगे इन दो क्वेश्चनों को। इस एक्सरसाइज में बस इतना ही था, मिलेंगे इसके अगले पार्ट में अगले एक्सरसाइज के साथ। तब तक ले बाय बाय, टेक केयर।